Hi friends, welcome to NITISH UNIVERSE। और आज के वीडियो में हम यहाँ पे बात करने वाले astronomy क्या होता है और उसको कैसे समझेंगे, और अगर हमने उसको समझना है तो क्यों समझना है, उसका बेनिफिट हमारे ह्यूमन सिविलाइजेशन के लिए क्या है, उसको डिटेल में जानते हैं। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपने किसी आपके दोस्त से पूछा कि astronomy तुझे पता है, एस्ट्रोलॉजी पता है, तो वो बोलेगा हाँ। बहुत सारे लोग यही कहते हैं हाँ, लेकिन दोनों में क्या डिफरेंस है पता नहीं, या दोनों सेम या डिफरेंट है ये भी पता नहीं, क्योंकि दोनों का प्रोनाउंसिएशन जो है वो ऑलमोस्ट सेम है। Astronomy एस्ट्रोलॉजी कुछ होगा ऐसे लगता है। तो सुनो पहले तो एस्ट्रोलॉजी क्या है। एस्ट्रोलॉजी है कि आप प्लानिटरी पोजीशन को देख के एक अजम्पशन लगाते हो कि आपके साथ फ्यूचर में क्या हो सकता है, वो एक अलग ब्रांच है। लेकिन astronomy एक प्योर ब्रांच ऑफ science है जहाँ पे हम स्टडी करते हैं हमारे स्पेस के बारे में कि हमारा अर्थ जो प्लेनेट है उसको छोड़ के जो भी स्पेस है उस स्पेस में जो भी ऑब्जेक्ट्स है, चाहे वो stars है, चाहे वो नेबुलाज है, चाहे वो मे बी, अ, planets हो, चाहे वो भी गैलेक्सी हो, जो भी आपके आसपास आपको दिखता है उसका स्टडी हम जिस ब्रांच के अंडर करते हैं उसको astronomy कहा जाता है। अब बात आती है कि astronomy का स्टडी कब से हो रहा है। तो देखो astronomy ये जो है ये स्टडी कर रहा है अबाउट दिस यूनिवर्स जब से वो बना है। फिर से बाद में क्वेश्चन आता है कि फिर ये यूनिवर्स बना तो कब है, ओके ना। तो यहाँ पे science में एक थ्योरी, उसका नाम है big bang theory. Big bang theory कहती है कि एक ब-, बड़ा सा बैंग मतलब ब्लास्ट हुआ था जिससे यूनिवर्स बना है। उसके बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप इसी चैनल के science प्लेलिस्ट में जाके देखो, वहां पे आपको वीडियो मिल जाएगा बिग बैंग थ्योरी। तो बिग बैंग से हमारा यूनिवर्स क्रिएट हुआ था। तो देखो अगर एक ही चीज थी उससे सारा यूनिवर्स बना है, मतलब वो दो, वो जो भी चीजें है वो एक दूसरे को रिलेट करेगी, एक दूसरे के ऊपर इफेक्ट भी कर सकती है। अगर आपने ये भी सुना होगा कि पहले अर्थ पे डायनासोर्स थे, बाद में वो एक ही सडनली क्या हो गए कि वो सारे किल हो गए क्योंकि स्पेस में से कोई ऑब्जेक्ट आया था। तो अगर आज के दिन अगर ऐसा होने वाला है तो अगर हमें उसको, उसके बारे में पहले ही अगर पता हो तो हम उसके ऊपर कुछ सोल्यूशन निकाल सकते हैं। आप अगर साइंस न्यूज़ पढ़ते हो तो आपको पता होगा बहुत बार आता है कि कोई एस्टेरॉयड आने वाला है अर्थ की तरफ, वो अर्थ की तरफ आएगा, कब आएगा, कितने टाइम में आएगा, कितने बड़ा होगा, ये सब बताते हैं। मतलब तो हमें पहले से ही पता होता है कि हमारे ऊपर अगर कोई चीज़ आने वाली है, अर्थ पे कोई प्रॉब्लम होने वाला है, तो हम उसको पहले ही डिटेक्ट कर लेते हैं। ये है astronomy का बेनिफिट। उसके बाद अगर आपको आपकी हिस्ट्री पता है कि पहले से क्या होता हुआ है यूनिवर्स में, तो आप फ्यूचर के बारे में भी कुछ लॉजिक लगा सकते हो कि क्या हो सकता है, और उसके बिहाफ पे आप अभी प्रेजेंट मोमेंट में कुछ चेंजेस ला सकते हो खुद के प्लेनेट पे, इसलिए क्योंकि हमें यहाँ पे सस्टेन करना है। ठीक। अब स-, अब उसके बाद में एक बात आती है कि हम अर्थ पे तो रहते हैं, लेकिन ये सारे प्लैनेट्स हमारे आसपास है, क्या उसमें भी हमारे जैसा और कोई है?
क्या हमारे जैसा ही कोई सिविलाइजेशन वहाँ पे भी है जो रहता है? क्या वो कभी हमसे कांटेक्ट कर सकता है? अगर किया तो क्या हो सकता है, उसका हमें क्या बेनिफिट है? बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आप सोच के देखो, अगर कोई एलियंस आता है और हमसे कम्युनिकेट करता है तो हमें क्या लगेगा, वो हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं, हम उसके बारे में क्या सोच रहे हैं, वो हमारे लिए बेनिफिशियल है या नहीं, या हम उसके लिए बेनिफिशियल है या नहीं। ये सारी चीज़ों को अगर एक्सप्लोर करना है तो आपको आना पड़ेगा on this channel NITISH UNIVERSE। यहाँ पे astronomy को लेकर मैं एक series डालूंगा। अब एक पॉइंट यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे साइंटिस्ट थे, उन्होंने थेरीज दिया, थेरीज को स्टडी कर करके अभी तक हम आए और हमने जो भी जाना है यूनिवर्स के बारे में वो उसी थेरी के बेसिस पे जाना है। जैसे आप जाते हो नेटफ्लिक्स पे कोई भी वेब series देखने, तो आप क्या करते हो, पहला पार्ट देखते हो, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर आप वहां पे आपको लगता है और आगे क्या है, और आगे क्या है, और आप पूरी series को देख लेते हो। उसी तरीके से हमारा जो यूनिवर्स है वो कैसे बना था और कैसे चेंजेस हुए, उसकी एक series डिटेल में हम यहाँ पे देखने वाले। अगर आप astronomy लवर हो, आप science लवर हो, अगर आप अलग-अलग चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते हो, इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में अगर आप जानना चाहते हो, तो डेफिनेटली आप अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को हिट कर लेना और एक तो वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि लाइक करने से मुझे पता चलता है आपको पसंद आ रहा है नहीं आ रहा है। और अदर जो भी मेरे Facebook, Insta, social media handle है वहाँ पे जाकर भी आप मुझको फॉलो कर सकते हो। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा इसलिए थैंक यू, और मुझे पता है आप डेफिनेटली सेकंड वीडियो देखने आने ही वाले हो। Bye bye.